तो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे आवेशित चालक की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होती है और इसका व्यंजक क्या आता है, ये हम लोग निकाल करके लाएँगे। तो देखते हैं, सबसे पहले तो बच्चा हम सोचते हैं कि स्थितिज ऊर्जा क्या होती है। तो सिंपल सा आप समझ लीजिए कि स्थिति में परिवर्तन के कारण, स्थिति में परिवर्तन के कारण क्या आती है? ऊर्जा आती है। क्या आती है? ऊर्जा। यानी कि स्थिति परिवर्तन के कारण जो ऊर्जा बनती है उसे हम क्या कहते हैं? स्थितिज ऊर्जा। यह हमने आपको शॉर्ट में बताया। तो यहां बच्चा देखिए, अगर कोई चालक है, अगर कोई चालक है, उसे आप क्या कर देंगे? चालक को आवेशित कर देंगे। चालक को क्या करेंगे? आवेशित। तो उसके विभव में कुछ ना कुछ क्या होगा? चेंज होगा। ठीक है, अब सोचो कि तुम्हारे पास क्या है, पांच रुपए हैं और हमने तुमको दो रुपए और दे दिए, तो पांच और दो सात हो गए, यानी कि पहले और अब में रुपयों में तुम्हारे अंतर नहीं रहा, पहले पांच थे अब क्या है, सात है। तो ऐसे ही अगर हम किसी चालक को आवेश देंगे तो उसके विभव में क्या आएगा, कुछ ना कुछ परिवर्तन आएगा। तो पहले विभव कुछ और होगा, अब विभव कुछ और होगा, यानी कि क्या हो गया, उसकी स्थिति में क्या हो गया, परिवर्तन। तो स्थिति परिवर्तन के कारण जो ऊर्जा आई बच्चा वो क्या हो गई, स्थितिज ऊर्जा। तो देखिए परिभाषा यहाँ क्या कह रही है कि किसी आवेशित चालक की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, मतलब किसी चालक की जो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा वह होती है जो क्या, उसे, उसे आवेशित करने में, अभी हमने क्या कहा, चालक को क्या कर दो, आवेशित करने में बाह्य स्रोत द्वारा किए गए कार्य के क्या होती है, बराबर होती है। मीन्स चालक को आवेशित करने में बाह्य स्रोत के द्वारा जो कार्य करना पड़ता है, क्या, किसी चालक को कहां से, बाह्य स्रोत द्वारा, बाह्य स्रोत द्वारा कुछ आवेश दे रहे हैं, तो किसी चालक को क्या बेटा, बाह्य स्रोत के द्वारा, किसको, किसी चालक को कहां, बाह्य स्रोत के द्वारा आवेशित करने में जो कार्य करना पड़ता है वह किसमें, स्थितिज ऊर्जा के रूप में बनता है। तो आइए अब एक बात तो हम बच्चा जानते हैं वैद्युत धारिता लेक्चर से ही, क्या, कि अगर कोई चालक की धारिता सी है, लिख देते हैं कि यदि यदि किसी चालक, यदि किसी चालक की धारिता, धारिता बच्चा क्या है? सी है, क्या है? सी है, उसे, उसे आवेश, उसे आवेश क्यू देने पर, उसे आवेश कितना हमने कहा? क्यू देने पर उसका, उसका वैद्युत विभव, उसका वैद्युत विभव, वैद्युत विभव V हो जाता है। क्या हो जाता है? V हो जाता है। अगर किसी चालक की धारिता C है, आवेश Q देने पर बच्चा उसका विभव क्या? V हो जाता है। तब हम जानते हैं कि क्या जानते हैं, तब जो है C बराबर क्या होता है, धारिता C बराबर हो जाता है Q अपॉन V हो जाता है। क्या बच्चा हो जाता है? C बराबर Q बटे V हो जाता है। अब दूसरी बात, अब हम क्या कर रहे हैं? आवेशित कर रहे हैं। क्या आवेशित कर रहे हैं? किसको? चालक को, बाह्य स्रोत द्वारा। तो अगर हम कह दें कि यदि, क्या लिख दें बच्चा, कि यदि चालक को, यदि चालक को अति सूक्ष्म आवेश, अति सूक्ष्म, अति सूक्ष्म आवेश, आवेश डी क्यू, डी क्यू देने पर किया गया, किया गया कार्य, हमने क्या कहा बच्चा, हमें कितना देना है? आवेश डी क्यू देना है। तो डी क्यू, डी क्यू कैसा आवेश है? छोटा सा आवेश है। कैसा? छोटू सा आवेश। तो कार्य भी अब यहां पर कैसा होगा बच्चा? छोटू सा कार्य होगा। तो देन कार्य क्या हो जाएगा? छोटा सा कार्य वो होगा डी क्यू इक्वल क्या हो जाएगा, एक, हम क्या बच्चा निकाल रहे हैं? कार्य निकाल रहे हैं। तो वो छोटा सा कार्य क्या होगा? डी डब्ल्यू बराबर क्या हो जाएगा? वी डी क्यू। कितना बच्चा हो जाएगा? वी डी क्यू हो जाएगा। अब एक काम करिए, सी इक्वल क्या होता है? क्यू बाई वी होता है। क्या होता है? क्यू बाई वी. अगर इसी में हम देखें बच्चा, तो अगर ये वी इधर ले आए तो हम यहां से क्या कह सकते हैं? V इक्वल क्या कह सकते हैं? क्यू बाई सी कह सकते हैं। और एक काम करिए, इसको समीकरण नंबर क्या बना दीजिए, इसको बना दीजिए समीकरण नंबर एक बना दीजिए। का बच्चा बना दीजिए? समीकरण नंबर एक बना दीजिए। हाँ तो आइए फिर से देखते हैं क्या हमने कहा। हमने चालक को क्या दिया? सूक्ष्म आवेश डी क्यू दिया। तो सूक्ष्म आवेश जब छोटा सा आवेश दिया तो कार्य भी कैसा होगा? छोटा सा कार्य। तो हम जैसा कि जानते हैं कहा लेसन नंबर तीन से। क्या बच्चा? वे लेसन नंबर तीन से। V बराबर क्या होता है? ध्यान करो, V बराबर होता है W अपॉन Q होता है। क्या होता है? V बराबर W अपॉन Q होता है। ठीक है, तो यहीं से देखो अगर बटा एक लिखें तो कार्य W बराबर बच्चा क्या बन गया? V Q बन गया। क्या बन गया? V Q। अब आवेश हमारे पास छोटा है dq, तो dW इक्वल क्या बन गया? V dQ। तो यहां से छोटा सा कार्य dW इक्वल क्या बना बच्चा? V dQ। अब हम कहेंगे from equation one, from equation one मतलब समीकरण एक से। तो समीकरण एक से v का वैल्यू क्या है? Q बटा C। तो यहां पर वैल्यू v का रख दीजिए, तो ये बच्चा हो जाएगा dW इक्वल Q बटा C और इंटू ये क्या हो चल रहा है तुम्हारा, पहले से क्या, क्या चल रहा है? dQ। तो ये, ये कैसा था? ये तो छोटा सा कार्य था बच्चा, कैसा कार्य था? छोटा सा। बट हमको क्या चाहिए? संपूर्ण कार्य चाहिए। क्या चाहिए? संपूर्ण कार्य। तो यहां से हम लिख देते हैं कि संपूर्ण कार्य। तो बच्चा संपूर्ण कार्य के लिए देखो क्या बनेगा। अब संपूर्ण कार्य के लिए या तो हम समेशन का प्रयोग करें या फिर इंटीग्रल का। तो अब तक हम लोग इंटीग्रल करते आ रहे हैं तो बच्चा इंटीग्रल ही लगा देते हैं। तो यहां से हो जाएगा क्या? इंटीग्रल डी डब्ल्यू इक्वल और इधर से हो जाएगा इंटीग्रल क्यू बाई सी और इधर से डी क्यू, और आवेश लिमिट क्या रहेगी? जीरो से क्यू तक। कितनी रहेगी? जीरो से क्यू तक। अब इधर चाहो इधर भी लगा दो जीरो से डब्ल्यू, लेकिन सॉल्व करने पर बच्चा वो डब्ल्यू ही आएगा। तो integral D W, integral D W बच्चा क्या होता है? तो जैसा कि हम जानते हैं, हम आपको बताएं कि इंटीग्रल डी एक्स इक्वल क्या होता है? एक्स होता है। तो ऐसे ही मैथ से अगर इंटीग्रल डी जेड कहीं लिखा तो जेड हो जाएगा, तो इंटीग्रल डी डब्ल्यू बच्चा क्या हो जाएगा? इंटीग्रल डी डब्ल्यू बन जाएगा डब्ल्यू। क्या बन जाएगा? इंटीग्रल डी डब्ल्यू डब्ल्यू बन जाएगा। और इधर से आप देखिए सी जो है वो क्या है? कांस्टेंट है, तो इसे आप कहां कर लेंगे? बाहर कर देंगे। सी को कहां कर देंगे? बाहर। तो ध्यान से देखो यहां पर बच्चा क्या, यहां जो बच्चा बचा वो आपके पास बचा इंटीग्रल जीरो से क्यू और क्या बचा? क्यू डी क्यू। तो हम जैसा कि जानते हैं क्या कि इंटीग्रल एक्स डी एक्स, समझना बच्चा, integral x d x, integral x d x क्या होता है? एक्स की घात n plus one divide by n plus one, ठीक है। और एन यहां पर क्या होता है? एन यहां पर होती है घात, जैसे यहां एक्स की घात कितनी है? एक होती है, है। तो यहां पर देखिए कहीं लिखा है क्या? इंटीग्रल क्यू डी क्यू, ये क्या लिखा है? इंटीग्रल क्यू डी क्यू। तो क्यू डी क्यू का जब हम इंटीग्रल करेंगे तो समाकलन करेंगे तो बच्चा देखो क्या बनेगा, क्यू की घात कितनी है? एक, तो फार्मूला क्या होता है? एक्स की घात एन प्लस वन, तो यहां कौन है? क्यू, तो क्यू की घात एन, एन कितना है यहां देखो क्यू की घात एक, यानी कि वन प्लस वन बटे वन प्लस वन, तो बच्चा वन वन टू, यानी कि क्यू स्क्वायर बाई क्या आएगा? टू आएगा। कितना आएगा?
क्यू स्क्वायर बटे ये आपका आया बच्चा मेरा दो आया। अब इसके बाद में देखिएगा तो यहाँ पर वन अपॉन सी तो बाहर आ गया, तो बचा क्या, बचा बच्चा zero to Q integral Q D Q. तो क्यू डी क्यू का अभी अभी हमने क्या निकाला, क्यू स्क्वायर बाई टू, और जो लिमिट चल रही वो लगा दो। तो बच्चा लिमिट क्या चल रही है, जीरो टू क्यू, क्या लिमिट चल रही है, जीरो टू क्यू। अब इसका मीन्स क्या है, अब upper limit minus lower limit means एक बार क्यू स्क्वायर की जगह क्यू रखेंगे और अपर, तो ये अपर हो गया माइनस, अब माइनस साइन लगाएंगे, लोअर, लोअर में क्या है, नीचे वाली लिमिट जीरो, तो अब क्यू की जगह क्या रखेंगे, जीरो। तो ये इसके बाद हमें मिलेगा W बराबर एक बटा सी वैसे ही लिख दो, और यहां पर लाल क्या करो, क्यू स्क्वायर की जगह पहले रखो क्यू, तो ये क्यू स्क्वायर बटा दो माइनस, अब क्यू स्क्वायर की जगह जीरो, तो ये क्या आ गया, पूरा पार्ट जीरो आ गया। तो अब इसके बाद में बच्चा देखेंगे आप W बराबर वन बटा सी ए ऐसे ही चलाओ, इधर से बचा क्या, इधर बचा क्यू स्क्वायर बटा दो। बट हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि बट क्यू इक्वल क्या होता है, सीवी होता है। बच्चा क्या होता है, क्यू इक्वल क्या होता है, सीवी होता है। तो यहां पर अगर हम रख देंगे तो ये W इक्वल देखिए वन बाई सी वैसे ही हो गया, और Q इक्वल सी वी, तो यहां पर जब डालेंगे सी वी का क्या बनेगा, होल स्क्वायर, तो ये क्या बन जाएगा, इसी को हम कहेंगे सी स्क्वायर वी स्क्वायर और बटे बच्चा दो। अब ये स्क्वायर कटा तो इसका सी क्या हुआ, कैंसिल हो गया। तो इसके बाद में हम इसी व्यंजक को कहेंगे W इक्वल क्या कहेंगे, देखिए बचा वन बाई टू और यहां से सी स्क्वायर का स्क्वायर तो कट गया, तो बचा क्या, सी, और ये क्या हो गया, वी स्क्वायर. तो W बराबर क्या आया, एक बटा दो सी वी स्क्वायर. जैसा कि आप देख रहे थे कि अभी हमने समझाया था शुरुआत में डेफिनेशन में कि बाह्य कार्य जो होगा वो किस रूप में बनेगा, स्थितिज ऊर्जा के रूप में बनेगा। तो हम यहां पर क्या लिख देंगे, चूंकि यहां पर किया गया कार्य, कहां, यहां पर क्या बच्चा, किया गया, किया गया कार्य किस रूप में, स्थितिज ऊर्जा के रूप में क्या होता है, संचित होता है। क्या होता है बच्चा, संचित होता है, संचित होता है। अतः, अतः हम कह सकते हैं कि W कार्य बराबर होगा स्थितिज ऊर्जा U के। तो इसके बाद हम कह सकते हैं यही बनेगा U बराबर एक बटा दो सी वी स्क्वायर, एक U बराबर एक बटा दो सी वी स्क्वायर. अब ऊर्जा, ऊर्जा का मात्रक बच्चा मेरा क्या होता है, जूल। क्या होता है, जूल। तो क्या आ गया, जूल। तो ये हमारा था किसी आवेशित चालक की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक। तो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक क्या आया? U equal एक बटा दो सी वी स्क्वायर. तो बच्चों, हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको समझ आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको समझ आया है, पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।